रेडी स्टार्ट। उपाध्यक्ष जी, यह विधेयक एक मासूम सा विधेयक है, इसलिए इसका स्वागत करते हुए इतना ही निवेदन करना चाहता हूँ कि आज के दिन खेती में ऐसी दवाइयों की बहुत बड़ी आवश्यकता हो गई है और कोई दवाई गलत न दी जा सके, कोई उसमें गलत व्यापार न करे, उसके लिए उसका रजिस्ट्रेशन करना भी बहुत ज़रूरी है। लेकिन एक वक्त था जब खेती भगवान के भरोसे इंसान करता था और मुआवजे का एक तरीका था, किसान उसके ऊपर निर्भर रहता था। आज तो विज्ञान ने उसको एक तरह से इंडस्ट्री बना दिया और कहीं खेती में, कहीं दूसरी चीज़ों में इतना पैसा लगाना पड़ता है कि अगर एक फसल भी उसकी फेल हो जाए तो किसान को दो तीन चार साल के लिए मुश्किल हो जाती है। महोदय, जब कीटाणुओं का हमला होता है तो दवाई छिड़कना बहुत ज़रूरी हो जाता है, लेकिन सारे साल की मेहनत कीटाणु तबाह कर देते हैं। अभी हरियाणा की सरकार ने पिछले महीने में चार विमानों की मांग की कि हमें दवाई छिड़कने के लिए विमान चाहिए। सरकार को विमान नहीं मिल पाया। एक महीने के बाद सरकार को सूचना दी जाती है कि दो विमान मिल जाएँगे, जबकि चार का ऑर्डर दिया था। इतनी देर में आने से कीटाणुओं ने जो नाश करना था वह कर दिया होगा, फसल क्या बचेगी। यदि ठीक समय पर दवाई न छिड़की जाए तो फिर वह डंठल पर दवाई छिड़कने की बात रह जाती है, वह फसल पर दवाई छिड़कने की बात नहीं रह जाती। इसी तरह से जैसा कि पूर्व वक्ता ने बताया, कई दफ़ा खराब दवाई छिड़की गई, अगर दवाई अच्छी नहीं है तो फिर कोई फ़ायदा नहीं। तो यह भी ज़रूरी है कि दवाई ठीक हो, यह भी ज़रूरी है कि व्यापारी भी उसमें कोई गड़बड़ न करें और ठीक समय पर छिड़काव करें। जहाँ तक हाथ से छिड़काव है या छोटी मशीन लगाकर छिड़काव करना है तो वह तो किसान अपने दम पर कर सकता है। अपने खेत में कोई बीमारी का मुकाबला करना है, कोई कीटाणुओं का मुकाबला करना है तो कर सकता है, लेकिन जब बीमारी सारे आस पड़ोस में हो तो वह तो सरकार का काम है। सरकार भी इसी तरह कर सकती है जैसे विमानों के ज़रिए दवाई छिड़का दी।
लेकिन वह ठीक समय पर अगर हो जाए तो अच्छी बात है। उपसभाध्यक्ष जी, मैं मंत्री जी से यह प्रार्थना करूँगा कि उन्होंने व्यापारियों, बेचने वालों और बनाने वालों के लिए रजिस्ट्रेशन की बात आवश्यक बतलाई है। वहाँ उसके साथ ही साथ मैं यह भी निवेदन करना चाहता हूँ कि जब प्रदेश सरकार विमानों की मांग करे तो इसकी व्यवस्था केंद्रीय सरकार को जल्दी कर देनी चाहिए। जहाँ इस चीज़ पर इतना ज़्यादा खर्चा होता है, वहाँ पर आपको देश की अर्थव्यवस्था को बढ़ाने के लिए इतना खर्चा करना कोई ज़्यादा नहीं होगा, बल्कि कम ही मालूम होगा। अगर आप वक्त पर विमान नहीं देंगे तो फसल को नुकसान हो जाएगा जो इस खर्च से ज़्यादा होगा। श्रीमन, मैं इस विधेयक का हृदय से समर्थन करने के लिए खड़ा हुआ हूँ। बड़ी प्रसन्नता की बात है कि जिस समय को बहुत अरसे से नज़रअंदाज किए हुए थे, अवहेलना किए हुए थे, मैं बधाई देता हूँ माननीय मंत्री महोदय को कि उन्होंने उस विषय पर एक विधेयक यहाँ लाने का प्रयत्न किया है। आरंभ से आज तक इस बात की मांग रही है और मैं ऐसा मानता हूँ कि प्रत्येक देश की ज़मीन का, उसकी धरती का अपना एक स्वभाव होता है, अपनी एक मर्यादा होती है, अपना गुण होता है और उस धरती से पैदा होने वाले व्यक्तियों का स्वभाव उसकी प्रकृति से मिलता जुलता है। मैं ऐसा मानता हूँ कि भारतवर्ष के लोगों के लिए जितनी आयुर्वेदिक पद्धति उपयुक्त हो सकती है, उतनी दूसरी नहीं हो सकती है। मेरे अनुभव अपने हैं, मैं दूसरों की बात तो नहीं कह सकता, परंतु जिस प्रकार से हमारे देश में आयुर्वेदिक पद्धति विकसित थी, बहुत बढ़ी हुई थी, उसके उदाहरण यदि मैं देने लगूँ तो भाषण बहुत लंबा हो जाएगा। किंतु आज के दिन भी यदि यह कहा जाए कि इस प्रकार के करिश्मे, इस प्रकार की विचित्रताएँ इसके अंदर हैं कि देख कर लोग स्तब्ध रह जाते हैं। मैं स्वयं बीमारी से, जिसको वायु की बीमारी कहते हैं, लगभग बारह वर्षों से पीड़ित था। मेरे बाएँ हाथ में दर्द रहता था। बड़े से बड़े डॉक्टरों से मैंने सलाह ली, इलाज कराया और हज़ारों रुपए मेरे उसमें बर्बाद हुए, बल्कि और मर्ज बढ़ता गया ज्यों ज्यों दवा की। सबने मुझसे कहा कि क्योंकि इस हाथ में दर्द है, हृदय रोग हो गया है, कुछ कार्डियोग्राम वगैरह कराओ। तो जब हृदय रोग का नाम लिया तो सचमुच में यह समझने लगा कि अब नज़दीक दिन आ गए हैं। किंतु मेरे एक मित्र ने सलाह दी, किसी वैद्य का नाम बताया। उस वैद्य के यहाँ गया तो उन्होंने केवल एक मिनट नब्ज़ पर हाथ रखने के बाद बतलाया कि तुम्हारी अपान वायु विकृत हो गई है, अर्थात बिगड़ गई है और यह उसका इलाज है। उन्होंने बढ़िया से बढ़िया भस्म ऐसी दी जो मलाई में मिलाकर मैंने खाई। एक बादाम रोगन के साथ मैंने खाई और मैं बिल्कुल ठीक हो गया। जो एक खोया हुआ विश्वास था वह वापस आ गया। सब मिलाकर मेरे इसमें दस बारह रुपए खर्च हो गए, जबकि मैं पहले भी कई हजार रुपए खर्च कर चुका था। मेरा विश्वास है एलोपैथी में आज तक चाहे जितनी बड़ी से बड़ी लेबोरेटरी बन गई है, लेकिन गैस का निदान नहीं निकल पाया है। इसलिए जितने भी वायु के शिकार होते हैं, जितनी भी वायु के द्वारा बीमारियाँ होती हैं, वहाँ एलोपैथी फेल हो जाती है। दूसरा मेरा अपना अनुभव है कि मेरी धर्मपत्नी के हाथ में कुछ मस्से हो गए थे। पहले एक निकला, फिर दूसरा निकला, फिर तीसरा। डॉक्टरों ने कहा कि इस तरह से शरीर खराब हो जाएगा। एक सिविल सर्जन का इलाज शुरू किया। आदरणीय सभानेत्री जी, सत्रह वर्ष से यही चर्चा चल रही है। हर साल इस सदन में अन्न समस्या की चर्चा होती है, बहस होती है और मैं देख रहा हूं कि वही वही बातें सुनाई जाती हैं, वही सिफारिशें की जाती हैं और कोई नई बात सामने नहीं आती। कमेटियां बनाई जाती हैं, अशोक कमेटी बनी, दांत वाला कमेटी बनी और भी बनती रहेंगी। एक मंत्री आए, दूसरे आए, तीसरे आए, परंतु यह अन्न की समस्या आज तक सुलझ नहीं सकी। परावलंबन दिन प्रतिदिन बढ़ता चला जा रहा है। बाहर से गत सत्रह वर्षों में करीब साठ मिलियन टन अनाज आया, जिसके लिए करीब दो हजार रुपया हमें बाहर भेजना पड़ा। और आज की हालत तो यह है कि दुनिया में यह भ्रम पैदा हो गया है कि हम भूखे हैं और हमारे प्रति सबको दया दिखलानी चाहिए। बार बार जोन्स की चर्चा होती है, उसमें दो राय हैं। कुछ भाई कहते हैं कि जोन्स हट जाएं तो सब जगह अनाज ही अनाज हो जाएगा। दूसरे यह कहते हैं कि जोन्स रहने से अनाज खाने को नहीं मिलता है। मैं न तो जोन्स के पक्ष में हूँ और न विपक्ष में। मैं तो हर एक सवाल को इस निगाह से देखना चाहता हूँ कि कौन सी बात जनता के हित में है। जनता के हित में यदि जोन्स हैं तो जोन्स रहें, जनता के हित में यदि जोन्स नहीं है तो जोन्स समाप्त कर दिया जाए। बात यह है कि जोन्स के खिलाफ जो बोलते हैं उनके दिल में डर है और डर इसलिए है कि जो पॉलिसी हम अख्तियार करते हैं उसको हम प्रामाणिकता से आगे नहीं चलाते, उस पर अमल नहीं होता। बात अमल करने की है। यदि जोन्स रहे और अमल प्रामाणिकता से हो तो कोई डर की बात नहीं है। यदि जोन्स निकाल दिए जाएं और प्रामाणिकता से उस पर अमल न हो तो भी कोई डर पैदा न हो। परंतु सबसे बड़ी बात यह है कि जो कुछ हम निश्चय करते हैं, जो कुछ हमारी सरकार निश्चय करती है, उसका प्रामाणिकता के साथ कभी भी अमल नहीं होता। आज जोन्स की वजह से एक बात तो हो गई कि इस देश में एकात्मकता जाती रही, राज्यों में बेदिली पैदा हुई, स्मगलिंग बढ़ी, इसको लाभ कहें तो यह जरूर हुआ, परंतु और क्या लाभ हुआ यह कहना मुश्किल है। उपसभा अध्यक्ष महोदय, सदन के सामने उन्नीस सौ उनहत्तर सत्तर का जो बजट आया है उस पर मुझे अपने ख्याल, अपने विचार आपके द्वारा मैं सभा के सामने रखना चाहता हूँ। इसमें जो आय व्यय के अंकों का ब्यौरा दिया है उसके बारे में कई माननीय सदस्यों ने कहा। मैं उस संबंध में सदन का ज़्यादा समय नहीं लेना चाहता हूँ, क्योंकि मंत्री जी की बजट पुस्तिका में भी यह दिया हुआ है। इस साल के बजट प्रस्तावों को देखने से मालूम पड़ता है कि करीब ढाई सौ करोड़ रुपए का घाटा अगले साल शासन को होने वाला है। मैं इस बात को भी अभी तक नहीं समझ सका। स्टॉप। दोस्तों, ये parliament reporter सीरीज़ के लिए डिक्टेशन थी, आप इसकी प्रैक्टिस करें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि हमारी आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।